दोस्तों, एक बात तो आपको भी माननी पड़ेगी कि अभी तक हमने Tata PUNCH की जितनी भी प्रेडिक्शंस करी हैं वो सब कुछ सच होती जा रही हैं। अब Tata PUNCH एक के बाद एक अपने छोटे छोटे जो टीज़र्स हैं उसको लॉन्च कर रही है, अपने जो उनका जो यूट्यूब चैनल है उसके ऊपर वो डाल रही है। हमने स्टार्टिंग से ही कहा था कि इसमें आपको 16 इंच के अलॉय व्हील्स देखने के लिए मिलेंगे, डुअल टोन गाड़ी भी आएगी, है ना, और डी आर एल्स और उसकी उसकी हेडलैम्प्स होंगी वो आपको कुछ हैरियर से मिलती जुलती मिलेंगी। अब साथ में जैसा हमने आपको बताया था इसमें सेवन इंच की टच स्क्रीन सिस्टम आपको मिलेगा विद I R A function, तो ये भी आपको यहाँ पर मिल जाएगा, जो कि हरमन की टच स्क्रीन सिस्टम आपको मिलेगा। हमने ये भी कहा था कि आपको 90 डिग्री ओपन जो डोर्स होंगे वो मिल सकते हैं, जैसा कि ऑल्ट्रोज में आते हैं, तो सेम हमारी जो वो भी प्रिडिक्शन थी वो भी बिल्कुल परफेक्ट बैठी थी। अब टाटा आप में यहाँ पर आपको ऑल्ट्रोज की तरह 90 डिग्री एंगल आपको डोर्स देगा। साथ ही हमने यहाँ पर यह भी बताया था कि इसमें आपको जो सेंसर्स हैं यानी कि रेन सेंसिंग वाइपर्स वो भी मिलने वाली है, तो ये सारी चीज़ें इसमें मिलने। और जैसा कि चाहे वो टाटा की जो लीक्स वीडियोस हैं, यानी कि यानी कि टाटा अपनी ऑफिशियली साइट पे जो भी अब चीज़ें डाल रही है, या फिर जो लीक्स पहले निकल के जो आई, जो भी हमने आपको दिखाया, चाहे वो उसका एक्सटीरियर हो इंटीरियर हो, आपने इसको बहुत प्यार दिया है। अभी तक लोगों की तरफ से जो रिव्यूज़ आ रहे हैं वो बहुत अच्छे निकल के सामने आ रहे हैं। कुछ ही लोग हैं जिनको गाड़ी की कुछ, किसी को फ्रंट लुक पसंद नहीं आ रही है, किसी को इसकी टेल लुक यानी कि बैक जो रियर जो साइड है वो पसंद नहीं आ रही है, किसी को इसकी साइड क्लैडिंग्स पसंद नहीं आ रही। तो देखिए बहुत सब कुछ अपने अपने विचार होते हैं, सबके अपने एक्सपेक्टेशंस होती हैं कि गाड़ी उस पर कितना खरा उतर रही है, राइट। बट यहाँ पर बहुत लोगों की पसंद बनी है, ऐसी बात नहीं है कि गाड़ी आ, मतलब एक कम नंबर लेकर के यहाँ पर लोगों की पसंद बनी है, लेकिन लोगों को यहाँ पर बहुत ज़्यादा पसंद आ रही है ये गाड़ी, क्योंकि देखिए टाटा का नाम है, मजबूती में टाटा का कोई सामी नहीं है अभी तक, ठीक है। महिंद्रा है कुछ अच्छी अब बिल्ड क्वालिटी की गाड़ियाँ निकालने लगा है, लेकिन टाटा जो है वो बिल्ड क्वालिटी के दम पर ही अपनी गाड़ियों को सेल आउट कर रहा है। और सिर्फ इतना ही नहीं है, यानी कि उसमें टेक्नोलॉजी के वाइज भी हम देखें तो काफ़ी कुछ टाटा अब इम्प्रूव कर रहा है इसमें। और टाटा भी कोशिश कर रहा है कि नई नई चीज़ें, नई नई टेक्नोलॉजीज़ आपको अपनी गाड़ियों में दे, वो भी कम प्राइस में। यानी कि टाटा बहुत कोशिश करता है कि आपको जो भी गाड़ी प्रोवाइड करें उसमें जो प्राइसिंग है वो जो मार्केट में जो प्राइस चल रहा है सेम सेगमेंट के लिए, वहाँ पर थोड़ा सा आपसे पैसा भी कम लिया जाए, चीज़ें भी आपको प्रॉपर दी जाएँ। तो ठीक है, टाटा की कोशिश बहुत प्यारी है, बहुत अच्छी है, इस चीज़ को हम अप्रिशिएट करते हैं। पर्सनली अगर मैं अपनी बात करूँ तो मुझे ये गाड़ी का इंटीरियर या फिर एक्सटीरियर बहुत अच्छा लगता है। ठीक है, टेल लाइट में मुझे ऐसा लगता है कि थोड़ा सा, जैसा आजकल हम बहुत सारी कार्स में देख रहे हैं, किया में देख रहे हैं, तो उसकी जो टेल लाइट्स होती हैं काफ़ी कनेक्टेड टाइप में आती हैं, तो काफ़ी अच्छी लगती हैं। हाँ, अगर कुछ इस तरह का लुक पीछे की तरफ दिया होता, टेल लाइट्स में कुछ एक्सपेरिमेंट्स किए होते तो लुक और ज़्यादा अच्छी हो सकती थी। बट मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि इसकी लुक में अभी कोई कमी है, मैं ये भी नहीं कह रहा हूँ, ठीक है। बट हाँ, एक्सपेक्टेशंस जो हैं वो सबकी होती हैं, मेरी भी हैं। तो मैं यही चाहता था कि अगर उसमें टेल लाइट में थोड़ा सा अगर चेंज करके दे सकते थे तो बहुत अच्छा लगता। बट ये एक फीचर लोडेड गाड़ी है, इसमें आपको सेमी डिजिटल जो स्क्रीन है वो मिल रही है, यानी कि जो ऑडोमीटर है इसमें आपको क्रूज़ कंट्रोल मिल रहा है, टिल्टेड स्टीयरिंग व्हील मिल रहा है, हेडरेस्ट आपको मिल रहे हैं जो कि एडजस्टेबल रहने वाले हैं। जो जो पीछे का स्पेस है काफ़ी अच्छा है और यानी कि आपको लगभग लगभग एक स्विफ्ट जितनी जो स्पेस है अंदर की तरफ वो आपको यहाँ पर मिलने वाला है। तो अगर हम बात करें स्विफ्ट के कंफर्ट की तो वो भी काफ़ी अच्छा माना जाता है, ठीक है। और आपको यहाँ पर ओ आर वी एम्स मिल रहे हैं विद टर्न इंडिकेटर्स मिल रहे हैं, जिसमें आपको electrically adjustable and foldable mirrors मिल रहे मिल रहे हैं। फोर डोर्स आपको पावर विंडोज़ मिल रही हैं, पुश स्टार्ट स्टॉप बटन मिल रहा है, आइडल स्टार्ट स्टॉप बटन मिल रहा है, म्यूज़िक कंट्रोल आपको स्टीयरिंग व्हील पे मिल रहा है, कुछ अच्छे डिज़ाइन का जो डैशबोर्ड है वो मिल रहा है, cool glove box with lamp मिल रहा है आपको। तो बहुत सारी चीज़ें हैं जिसमें टाटा काम कर रही है, यानी कि इंटीरियर लुक्स पे भी काफ़ी अच्छा काम कर रही हैं। बाकी अब रह गई है दो दिनों की बात, यानी कि दो दिन के बाद Tata PUNCH लॉन्च होने वाली है, जिसका इंतज़ार बेसब्री से हो रहा है भाई, और हम आप सब इसका वेट कर रहे हैं। जैसे इसकी जब लॉन्च हो जाएगा हम आपके लिए सबसे पहली वीडियो आपके लिए लेके आने वाले हैं। तो आप प्लीज़ कमेंट करके बताइए आपको ये वीडियो कैसी लगी और चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं।